हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब ठीक होंगे। आइए आज आपका अध्याय त्रिकोणमिति का परिचय के अंतर्गत हम चर्चा करेंगे कुछ विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों की। ज्यामिति के अध्ययन से आप 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री के कोणों की रचना से आप अच्छी तरह से परिचित हैं। इस अनुच्छेद में हम इन कोणों और साथ ही शून्य डिग्री वाले कोण के त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान ज्ञात करेंगे। 45 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात कैसे निकालते हैं देखिए। त्रिभुज ABC में जिसका कोण B समकोण है, यदि एक कोण 45 डिग्री का है तो अन्य कोण भी 45 डिग्री का होगा, अर्थात कोण A बराबर होगा कोण C के। देखिए इस प्रकार ये समकोण है और ये 45 है तो ये भी 45 ही होगा, ठीक है। और ये आपका B और ये A, कोण A और C दोनों 45 डिग्री के होंगे। आइए इसको समझ लेते हैं। BC बराबर AB होगा। अब मान लीजिए BC और AB दोनों A के बराबर हैं। BC और AB ये दोनों बराबर हैं और इनको हम A ले लेते हैं। ये आपका समकोण है। अब पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार AC का वर्ग बराबर होगा AB का वर्ग जमा BC का वर्ग, अर्थात हम लिख पाएंगे A का वर्ग जमा A का वर्ग या दो गुना A का वर्ग। इसलिए AC बराबर होगा A गुना वर्गमूल दो। त्रिकोणमितीय अनुपातों की परिभाषाओं को लागू करने पर हमें यह प्राप्त होता है कि साइन 45 डिग्री बराबर होगा 45 डिग्री के कोण की सम्मुख भुजा बटा कर्ण अथवा BC बटा AC। BC कितना है? A बटा AC। AC कितना होगा? A वर्गमूल दो। A को हम कैंसिल कर देते हैं तो हमें प्राप्त होगा एक बटा वर्गमूल दो। आइए कॉस 45 डिग्री देखते हैं, जो बराबर होगा 45 डिग्री के कोण की संलग्न भुजा बटा कर्ण अथवा AB बटा AC। इसको हम लिखेंगे A बटा A गुना वर्गमूल दो। A कैंसिल हो गया और हमें मिलेगा एक बटा वर्गमूल दो।
Tan 45 डिग्री को लिखेंगे 45 डिग्री के कोण की सम्मुख भुजा बटा 45 डिग्री की कोण की संलग्न भुजा, जो बराबर है ए बटा ए यानी एक। और कॉसेक 45 डिग्री बराबर होगा एक बटा साइन 45 डिग्री, जो बराबर है वर्गमूल दो के। सेक 45 डिग्री बराबर होगा एक बटा कॉस 45 डिग्री, जो बराबर है वर्गमूल दो के। और कॉट 45 डिग्री बराबर होगा एक बटा टैन 45 डिग्री, जो बराबर है एक के। आइए अब हम 30 डिग्री और 60 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात परिकलित करें। एक समबाहु त्रिभुज पर विचार करें। देखिए, क्योंकि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितना होता है? 60 डिग्री का होता है, इसलिए कोण ए, कोण बी और कोण सी तीनों बराबर होंगे। ए से भुजा BC पर लंब AD खींचिए। अब त्रिभुज ABD और त्रिभुज ACD, आप देखिए ये दोनों समरूप हैं, इसलिए BD बराबर होगा DC के और कोण BAD बराबर होगा कोण CAD के। ये कोण इसके बराबर होगा। अब आप यह देख सकते हैं कि ABD एक समकोण त्रिभुज है जिसका कोण D समकोण है और जहां कोण BAD बराबर है 30 डिग्री और कोण ABD बराबर है 60 डिग्री। ये हमारा A B C और ये तीनों ही बराबर हैं और ये हमारा D था, ये समकोण है और ये 60 डिग्री है, ये भी 60 है और ये हमारा हो जाएगा 30। ठीक है बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि त्रिकोणमितीय अनुपातों को ज्ञात करने के लिए हमें त्रिभुज की भुजाओं की लंबाइयाँ ज्ञात करने की आवश्यकता होती है। आइए हम यह मान लें कि ए बी बराबर है दो गुना ए के, ये भी बराबर होगा दो ए के, और क्योंकि बी डी बराबर है डी सी के, ये ए हो जाएगा और ये भी ए हो जाएगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि बी डी बराबर होगा एक बटा दो बी सी के, यानी ए।
और ए डी का वर्ग बराबर होगा ए बी का वर्ग माइनस बी डी का वर्ग। और हम इसको लिख पाएंगे दो ए का वर्ग माइनस ए का वर्ग, इसका मतलब चार ए का वर्ग माइनस ए का वर्ग बराबर हो जाएगा तीन गुना ए का वर्ग। इसलिए ए डी बराबर है ए गुना वर्गमूल तीन। अब साइन तीस डिग्री बराबर है बी डी बटा ए बी, जो बराबर है ए बटा दो गुना ए। अब इसमें ए को हम काट देंगे और हमें मिलेगा एक बटा दो। इसी प्रकार कॉस तीस डिग्री लिख पाएंगे ए डी बटा ए बी, जो बराबर होता है ए वर्गमूल तीन बटा दो ए। इसमें भी हम ए को काट देंगे और हमें कॉस तीस का मान मिलेगा वर्गमूल तीन बटा दो। इसी प्रकार tan तीस डिग्री बराबर होगा बी डी बटा ए डी, जिसको हम लिखेंगे ए बटा ए गुना वर्गमूल तीन। अब इसमें ए को काट देंगे और हमें मिलेगा एक बटा वर्गमूल तीन, जो tan तीस का मान है। और cosec तीस डिग्री बराबर होगा एक बटा साइन तीस डिग्री बराबर है दो। सेक तीस डिग्री बराबर होगा एक बटा कॉस तीस डिग्री, जो बराबर है दो बटा वर्गमूल तीन के। कॉट तीस डिग्री को भी हम निकाल पाएंगे एक बटा tan तीस डिग्री के बराबर, जो बराबर है वर्गमूल तीन के। इसी प्रकार साइन साठ डिग्री बराबर होगा ए डी बटा ए बी बराबर ए गुना वर्गमूल तीन बटा दो गुना ए। इसमें ए को काट देंगे और हमें मिलेगा वर्गमूल तीन बटा दो साइन साठ का मान। कॉस साठ डिग्री का मान होगा एक बटा दो और tan साठ का मान होगा वर्गमूल तीन। कॉसेक साठ डिग्री का मान होगा दो बटा वर्गमूल तीन, सेक साठ डिग्री का मान होगा दो और कॉट साठ डिग्री का मान होगा एक बटा वर्गमूल तीन। समझ में आया बच्चों? चलिए अब हम देखते हैं उपयुक्त सारणी से। आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे कोण ए का मान शून्य डिग्री से नब्बे डिग्री तक बढ़ता जाता है, साइन ए का मान शून्य से बढ़कर एक हो जाता है। देखिए शून्य, एक बटा दो, एक बटा वर्गमूल दो, वर्गमूल तीन बटा दो और एक। और कॉस ए में आप देखिए एक से घटकर शून्य हो रहा है। यहाँ एक है, वर्गमूल तीन बटा दो, एक बटा वर्गमूल दो, एक बटा दो, शून्य।
और tan A हम प्राप्त करते हैं साइन ए बटा कॉस ए से, शून्य बटा एक होगा शून्य, एक बटा दो को भाग देंगे वर्गमूल तीन बटा दो से तो हमें मिलता है एक बटा वर्गमूल तीन। और tan पैंतालीस डिग्री होता है एक और tan साठ डिग्री होता है वर्गमूल तीन और ये परिभाषित नहीं है tan नब्बे डिग्री। आइए अब हम कुछ उदाहरण लेकर सारणी में दिए गए मानों को प्रयोग प्रदर्शित करते हैं। पहला उदाहरण, ABC में जिसका कोण B समकोण है, AB बराबर पाँच सेंटीमीटर और कोण ACB बराबर तीस डिग्री भुजाओं BC और AC की लंबाइयाँ ज्ञात करें। आइए हल समझ लेते हैं। भुजा BC की लंबाई ज्ञात करने के लिए हम उस त्रिकोणमितीय अनुपात को लेंगे जिसमें BC और दी हुई भुजा AB हो, क्योंकि BC कोण C की संलग्न भुजा है और AB कोण C की सम्मुख भुजा है, इसलिए AB बटा BC कितना होगा tan C के। यहाँ हम आकृति बना लेते हैं, ये B है, A और ये C, ये सम्मुख भुजा है और AB बटा BC बराबर होगा tan C के, अर्थात पाँच बटा BC बराबर है tan तीस डिग्री के। यहाँ हमारे पर हुआ ये तीस डिग्री, जिसको हम लिख पाएंगे एक बटा वर्गमूल तीन, जिससे BC बराबर होगा पाँच गुना वर्गमूल तीन सेंटीमीटर। भुजा AC की लंबाई ज्ञात करने के लिए हम देखिए साइन तीस डिग्री बराबर होता है AB बटा AC। साइन तीस का मान है एक बटा दो जो बराबर है पाँच बटा AC। इस प्रकार हम गुणा करके AC का मान निकालेंगे दस सेंटीमीटर। ध्यान दीजिए कि ऊपर के उदाहरण में तीसरी भुजा की लंबाई ज्ञात करने के लिए विकल्प के रूप में हम पाइथागोरस प्रमेय को लागू कर सकते थे, अर्थात AC बराबर वर्गमूल AB का वर्ग जमा BC का वर्ग, जिसको हम लिख पाएंगे वर्गमूल पाँच का वर्ग जमा पाँच वर्गमूल तीन का वर्ग। देखिए ये कितना होगा, पच्चीस प्लस पच्चीस गुना तीन, इसको आप हल करिए, पच्चीस प्लस पिचहत्तर जो बराबर होगा वर्गमूल सौ के, और इसको हल करके हम प्राप्त करते हैं दस सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? आइए अब अगला देखते हैं उदाहरण PQR में जिसका कोण Q समकोण है।
ये कोण समकोण है और पी क्यू हमें दे रखा है तीन सेंटीमीटर और पी आर दे रखा है छः सेंटीमीटर। ठीक है, और कोण क्यू पी आर और कोण पी आर क्यू हमें ज्ञात करना है। तो देखिए पी क्यू बराबर है तीन सेंटीमीटर और पी आर दिया है छः सेंटीमीटर, इसलिए पी क्यू बटा पी आर बराबर होगा साइन are के, या साइन are बराबर है तीन बटा छः के, जिसको हम लिख पाएंगे एक बटा दो। अतः कोण पी आर क्यू बराबर हुआ कितना? ठीक तीस डिग्री, और इसलिए कोण क्यू पी आर बराबर होगा साठ डिग्री के। आप यहाँ ये देख सकते हैं कि यदि एक समकोण त्रिभुज की एक भुजा और कोई एक अन्य भाग जो या तो न्यून कोण हो या कि एक भुजा हो ज्ञात हो, तो त्रिभुज की शेष भुजाएं और कोण ज्ञात किए जा सकते हैं। ठीक है बच्चों, अगला उदाहरण देखते हैं। यदि साइन ए माइनस बी बराबर है एक बटा दो, कॉस ए प्लस बी बराबर है एक बटा दो और ए प्लस बी शून्य डिग्री और नब्बे डिग्री के बीच में है, ए बराबर है बी कोण के, तो ए और बी ज्ञात कीजिए। यहाँ पर साइन ए माइनस बी बराबर है एक बटा दो, इससे हम क्या समझते हैं, ए माइनस बी बराबर होगा तीस डिग्री। क्यों? क्योंकि साइन तीस डिग्री ही एक बटा दो होता है। और कॉस ए प्लस बी बराबर है एक बटा दो, इससे हम ये समझते हैं कि ए प्लस बी जो कोण है वो साठ डिग्री का है। इस प्रकार हमारे पास दो समीकरण आए, ए माइनस बी बराबर तीस डिग्री और ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री। इनको हम हल करके निकालेंगे। देखिए ए माइनस बी है तीस डिग्री और ए प्लस बी बराबर है साठ डिग्री। इनको हम जोड़ देते हैं तो ए प्लस ए हो गया दो गुना ए और ये हो गया नब्बे डिग्री। इस प्रकार ए कोण का मान होगा नब्बे डिग्री बटा दो जो हो गया पैंतालीस डिग्री। ठीक है, हमें पता है कि ए प्लस बी दोनों हैं साठ डिग्री के बराबर। अब ए का मान अगर 45 है तो बी का मान कितना होगा? हाँ बिल्कुल ठीक बच्चों, बी का मान हो जाएगा साठ माइनस पैंतालीस जो होगा पंद्रह डिग्री। ठीक है, इस प्रकार हमने ए और बी का मान निकाला। समझ में आया? चलिए अब अगला प्रश्न करते हैं। आपकी प्रश्नावली आठ दशमलव दो का पहला प्रश्न, निम्नलिखित के मान निकालिए। साइन साठ डिग्री गुना कॉस तीस डिग्री प्लस साइन तीस डिग्री गुना कॉस साठ डिग्री। इसमें साइन साठ डिग्री का मान होता है वर्गमूल तीन बटा दो और कॉस तीस डिग्री का भी होता है वर्गमूल तीन बटा दो और साइन तीस का होता है एक बटा दो, कॉस साठ का भी होता है एक बटा दो। ये हो गया वर्गमूल तीन गुना वर्गमूल तीन, तीन बटा चार प्लस एक बटा चार, जिसको हम तीन प्लस एक बटा चार कर लेंगे और इस प्रकार चार बटा चार का मान हो जाएगा एक। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। दो गुना टैन पैंतालीस का वर्ग जमा कॉस तीस का वर्ग माइनस साइन साठ का वर्ग। इसका मान तो आप जानते हो एक होता है और इसका होता है वर्गमूल तीन बटा दो का वर्ग माइनस वर्गमूल तीन बटा दो का वर्ग। अब देखिए ये दो हुआ और इसको हम लिखेंगे तीन बटा चार माइनस तीन बटा चार। इस प्रकार इसका मान दो आया। सरल है, समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कॉस पैंतालीस बटा सेक तीस प्लस कॉसेक तीस डिग्री, इनके हमने मान रख दिए एक बटा वर्गमूल दो बटा दो बटा वर्गमूल तीन प्लस दो बटा एक। इसको हल करके हमें मिलेगा एक बटा वर्गमूल दो बटा दो प्लस दो वर्गमूल तीन बटा वर्गमूल तीन और इस प्रकार हमें वर्गमूल तीन बटा वर्गमूल दो गुना दो प्लस दो गुना वर्गमूल तीन मिला और हल करके हमें मिलेगा वर्गमूल तीन बटा दो वर्गमूल दो प्लस दो वर्गमूल छः और इसको हल करेंगे वर्गमूल तीन बटा दो वर्गमूल दो प्लस दो वर्गमूल छः। इसको हमने गुणा करना है दो वर्गमूल दो माइनस दो वर्गमूल छः बटा दो वर्गमूल दो माइनस दो वर्गमूल छः से और दो वर्गमूल छः माइनस दो वर्गमूल अट्ठारह बटा दो वर्गमूल दो का वर्ग माइनस दो वर्गमूल छः का वर्ग मिलेगा हमें, और दो वर्गमूल छः माइनस ये हो गया छः गुना वर्गमूल दो। क्यों? क्योंकि अठारह को हम लिख पाएंगे दो गुना तीन गुना तीन, तीन बाहर आ गया, तीन दूनी छः और अंदर बचा खाली दो, that is वर्गमूल दो, तो छः वर्गमूल दो बटा आठ माइनस चौबीस। इस प्रकार माइनस दो गुना तीन वर्गमूल दो माइनस वर्गमूल छः बटा माइनस सोलह, और इसको हम देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और दो एकम दो और दो अठ सोलह, तो तीन वर्गमूल दो माइनस वर्गमूल छः बटा आठ हमें इसका मान मिलेगा। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न दो में सही विकल्प चुनिए। दो गुना टैन तीस डिग्री बटा एक प्लस टैन तीस डिग्री का वर्ग। पहला ऑप्शन है साइन साठ डिग्री, दूसरा ऑप्शन है कॉस साठ डिग्री, तीसरा ऑप्शन है टैन साठ डिग्री और चौथा ऑप्शन है साइन तीस डिग्री। मान रखने पर हम प्राप्त करते हैं दो गुना एक बटा वर्गमूल तीन बटा एक प्लस वर्गमूल एक बटा वर्गमूल तीन का वर्ग, जो बराबर होता है दो बटा वर्गमूल तीन बटा एक प्लस एक बटा तीन, जो बराबर है दो बटा वर्गमूल तीन गुना तीन बटा चार, जिसको हम हल करके पाएंगे वर्गमूल तीन बटा दो। हम जानते हैं कि साइन साठ डिग्री का मान होता है वर्गमूल तीन बटा दो, इसलिए कौन सा विकल्प ठीक है? पहला विकल्प ठीक है, ए साइन साठ डिग्री। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। एक माइनस टैन पैंतालीस का वर्ग बटा एक प्लस टैन पैंतालीस का वर्ग। इसमें चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है टैन नब्बे डिग्री, दूसरा है एक, तीसरा साइन पैंतालीस और चौथा है शून्य। मान रखने पर एक माइनस ए का वर्ग बटा एक प्लस ए का वर्ग, जिसको हल करके हमें पाते हैं एक माइनस एक बटा एक प्लस एक, जो हुआ शून्य बटा दो यानी शून्य, इसलिए विकल्प डी सही है। अगला साइन दो गुना ए बराबर है दो गुना साइन ए, तब सत्य होता है जबकि ए बराबर है ए शून्य डिग्री, बी तीस डिग्री, सी पैंतालीस डिग्री और डी साठ डिग्री। हम जानते हैं कि साइन शून्य डिग्री शून्य होता है, इसलिए विकल्प ए सही है। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। दो गुना टैन तीस डिग्री बटा एक माइनस टैन तीस का वर्ग बराबर होता है ए कॉस साठ डिग्री, बी साइन साठ डिग्री, सी टैन साठ डिग्री और डी साइन तीस डिग्री। मान रखने पर दो गुना एक बटा वर्गमूल तीन बटा एक माइनस एक बटा वर्गमूल तीन का वर्ग। इसको हल करते हैं। दो बटा वर्गमूल तीन बटा एक माइनस एक बटा तीन, दो बटा वर्गमूल तीन गुना तीन बटा दो, जिसको हम हल करके प्राप्त करते हैं तीन बटा वर्गमूल तीन। अब देखिए यहाँ पे तीन को हम लिख पाएंगे वर्गमूल तीन गुना वर्गमूल तीन बटा वर्गमूल तीन। इस प्रकार वर्गमूल तीन हम काट देते हैं और हमें मिलता है वर्गमूल तीन। हम जानते हैं कि tan साठ डिग्री वर्गमूल तीन के बराबर होता है, इसलिए विकल्प सी सही है। ठीक है बच्चों, चलिए अगला प्रश्न करते हैं। यदि tan A plus B बराबर होता है वर्गमूल तीन और tan A minus B बराबर होता है एक बटा वर्गमूल तीन और A plus B शून्य डिग्री और नब्बे डिग्री के बीच का मान है और A B से बड़ा है, तो A और B का मान ज्ञात कीजिए। हमें दिया है tan A plus B बराबर है वर्गमूल तीन। इसका मतलब क्या हुआ, A plus B degree कब होता है tan A plus B का मान वर्गमूल तीन, tan साठ डिग्री पे। tan साठ डिग्री वर्गमूल तीन के बराबर होता है। इसका मतलब हम लिख सकते हैं A plus B बराबर साठ डिग्री। और हमें दिया है tan A minus B बराबर एक बटा वर्गमूल तीन। इसका मतलब जो हमारे पास A minus B है वो तीस डिग्री के बराबर है, क्योंकि tan तीस डिग्री एक बटा वर्गमूल तीन के बराबर होता है। अब हमारे पास दो समीकरण आ गई, a plus B बराबर साठ डिग्री और a minus B बराबर तीस डिग्री। इन दोनों को हम हल कर लेते हैं। आइए देखिए, दो a बराबर नब्बे डिग्री और इस प्रकार a हो जाएगा पैंतालीस डिग्री के बराबर। समीकरण एक से पैंतालीस डिग्री प्लस b बराबर है साठ डिग्री और इस प्रकार b बराबर हो गया पंद्रह डिग्री और a बराबर हो गया पैंतालीस डिग्री और b बराबर हो गया पंद्रह डिग्री। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न करते हैं। बताइए कि निम्नलिखित में से कौन-कौन सत्य हैं या असत्य हैं। कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। साइन ए प्लस बी बराबर sine A plus sine B, ये असत्य है। क्यों? माना ए बराबर तीस डिग्री और बी बराबर साठ डिग्री। इस प्रकार हम देखते हैं हमारे पास साइन ए प्लस बी कितना होगा, साइन तीस डिग्री प्लस साठ डिग्री, क्योंकि ए को हमने तीस माना है और बी को साठ माना है। तीस और साठ कितना होता है, नब्बे। साइन नब्बे डिग्री कितना है मान उसका, एक।
इसी प्रकार हम देखते हैं sine A plus sine B का मान निकालते हैं। साइन 30 डिग्री प्लस साइन 60 डिग्री कितना होगा? एक बटा दो प्लस वर्गमूल तीन बटा दो, जो बराबर है एक प्लस वर्गमूल तीन बटा दो, कभी भी एक के बराबर नहीं हो सकता, है ना। अतः साइन ए प्लस बी बराबर नहीं होगा sine A plus sine B के। ठीक है बच्चों, आइए बच्चों अगला भाग हल करते हैं। थीटा में वृद्धि होने के साथ साइन थीटा के मान में भी वृद्धि होती है। ये सत्य है क्योंकि हम जानते हैं साइन शून्य डिग्री शून्य के बराबर होता है, साइन तीस डिग्री एक बटा दो के बराबर होता है, साइन पैंतालीस डिग्री एक बटा वर्गमूल दो के बराबर होता है, साइन साठ डिग्री वर्गमूल तीन बटा दो के बराबर होता है और साइन नब्बे डिग्री एक के बराबर होता है। इस प्रकार थीटा में वृद्धि होने के कारण साइन थीटा के मान में भी वृद्धि होती है। तीसरा भाग, थीटा में वृद्धि होने के साथ कॉस थीटा के मान में भी वृद्धि होती है। ये असत्य है क्योंकि हम जानते हैं कॉस शून्य डिग्री एक के बराबर है, कॉस तीस डिग्री वर्गमूल तीन बटा दो होता है और कॉस पैंतालीस डिग्री एक बटा वर्गमूल दो और कॉस साठ डिग्री बराबर होता है एक बटा दो और कॉस नब्बे डिग्री होता है शून्य के बराबर। इस प्रकार ये कथन असत्य हुआ। अगला देखते हैं, थीटा के सभी मानों पर साइन थीटा बराबर होता है कॉस थीटा। ये असत्य है क्योंकि कॉस 30 डिग्री बराबर होता है वर्गमूल तीन बटा दो, लेकिन साइन 30 डिग्री बराबर होता है एक बटा दो। पांचवा भाग देखते हैं, ए बराबर शून्य पर कॉट ए परिभाषित नहीं है। ये कथन सत्य है क्योंकि tan शून्य बराबर होता है शून्य। हम जानते हैं कि कॉट शून्य बराबर होगा एक बटा tan शून्य, जिसको हम लिखेंगे एक बटा शून्य। ये परिभाषित नहीं है। ठीक है बच्चों, आइए अब आप गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लीजिए। दिए हुए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। पहला प्रश्न है sine 30 degree plus cos 30 degree minus sine 60 degree plus cos 60 degree का मान है A option minus A, B शून्य, सी एक और डी दो। प्रश्न दो, टैन 30 डिग्री बटा कॉट 60 डिग्री का मान है ए ऑप्शन एक बटा वर्गमूल दो, बी ऑप्शन है एक बटा वर्गमूल तीन, सी ऑप्शन है वर्गमूल तीन और डी ऑप्शन है एक। अगला प्रश्न, साइन 45 डिग्री प्लस कॉस 45 डिग्री का मान है पहला ऑप्शन एक बटा वर्गमूल दो, बी ऑप्शन वर्गमूल दो, सी ऑप्शन वर्गमूल तीन बटा दो और डी ऑप्शन एक।
चौथा प्रश्न, यदि साइन अल्फा बराबर है एक बटा दो और कॉस बीटा बराबर है एक बटा दो दिया है तो अल्फा प्लस बीटा का मान है पहला ऑप्शन शून्य डिग्री, दूसरा ऑप्शन तीस डिग्री, तीसरा ऑप्शन साठ डिग्री और चौथा ऑप्शन नब्बे डिग्री। अगला प्रश्न, यदि चार गुना टैन थीटा बराबर है तीन तो चार गुना sine theta minus cos theta बटा चार sine theta plus cos theta बराबर है पहला ऑप्शन दो बटा तीन, दूसरा ऑप्शन एक बटा तीन, तीसरा ऑप्शन एक बटा दो, चौथा ऑप्शन तीन बटा चार। अगला प्रश्न, निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। चार गुना कॉट पैंतालीस का वर्ग माइनस सेक साठ का वर्ग जमा साइन साठ का वर्ग जमा कॉस नब्बे का वर्ग। तो बच्चों आइए अब सारांश देख लेते हैं। सारणी से आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे कोण ए का मान शून्य से नब्बे डिग्री तक बढ़ता जाता है, साइन ए का मान शून्य से बढ़कर एक हो जाता है और कॉस ए का मान एक से घटकर शून्य हो जाता है। आप देखिए हमने आज सीखा साइन ए का मान निकालना शून्य डिग्री पे, तीस डिग्री पे, पैंतालीस डिग्री पे, साठ डिग्री पे और नब्बे डिग्री पे हमने इनके मान निकालने सीखे। आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।